कि हरियाणा में कम होते कोरोना संक्रमण को देखते हुए सरकार ने कुछ छूट के साथ Lockdown बढ़ाने का फैसला किया है। हरियाणा में चल रहे Lockdown को 21 जून तक के लिए बढ़ा दिया गया है। साथ ही राज्य में दुकानों के लिए ऑड इवन सिस्टम भी खत्म कर दिया गया है। तो अब रोजाना सभी तरह की जो दुकानें हैं वो खुल सकेंगी। दुकानें सुबह 9 से रात 8 बजे तक खुलेंगी, लेकिन राज्य में नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। हरियाणा में अब सभी रेस्टोरेंट और बार सुबह 10 बजे से रात 10 बजे तक 50% क्षमता के साथ खुलेंगे। होम डिलीवरी रात 10 बजे तक उपलब्ध रहेगी और इसके अलावा भी सरकार ने कई चीजों में छूट दी है। तो बता दें, सुरक्षित हरियाणा के लिए लॉक और अब हरियाणा में 21 जून तक बढ़ाया गया Lockdown. सशर्त Lockdown में ऑड इवन सिस्टम खत्म कर दिया गया है। हरियाणा में भी दिल्ली की तरह हरियाणा में नाइट कर्फ्यू हालांकि जारी रहेगा। सुबह 9 से रात 8 बजे तक खुलेंगे बाजार। सुबह 10 से रात 8 बजे तक खुलेंगे शॉपिंग मॉल्स। रेस्टोरेंट और होटल 50% क्षमता के साथ खुलेंगे। धार्मिक स्थल पर 21 लोगों को आने की इजाजत दी गई है। शादी और अंतिम संस्कार में 21 लोगों को इजाजत दी गई है। तो शादी समारोह के लिए बारात को मंजूरी नहीं दी गई है। तो दिल्ली में आपको बता दें कि अनलॉक पार्ट 3 का ऐलान कर दिया गया है, जिसके तहत कई चीजों में रियायत दी गई है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अनलॉक की घोषणा करते हुए कहा कि दिल्ली में कोरोना की स्थिति सुधर रही है, अब हम धीरे धीरे एक्टिविटी शुरू कर रहे हैं, जिसके तहत कई चीजों को पूरी तरह से खोला जाएगा, कुछ चीजें पूरी तरह से बंद होंगी और कुछ को पाबंदियों के साथ खोला जाएगा। और साइबर सिटी गुरुग्राम से विजेंद्र हमारे साथ जुड़ गए हैं और फरीदाबाद से गजेंद्र राजपूत संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं। फिलहाल अगर बात साइबर सिटी गुरुग्राम की जाए तो फिलहाल विजेंद्र अभी क्या हालात जो है वो वहां पर बने हुए हैं और अनलॉक की प्रक्रिया जो है वो भी जारी है। हालांकि Lockdown जो है वो 21 तारीख तक बढ़ा दिया गया है, क्या कुछ रियायतें जो है वो दी गई हैं?
विजेंद्र, आपकी आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही, कोशिश करेंगे आपसे दोबारा संपर्क करने की। गजेंद्र हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। गजेंद्र, फिलहाल फरीदाबाद में क्या हालात हैं?
जी बिल्कुल, फरीदाबाद के हालातों की बात करें तो फरीदाबाद के व्यापारियों की, दुकानदारों की मांग थी कि जो ऑड इवन सिस्टम चल रहा है उसकी वजह से उनकी दुकानदारी प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही थी, इसलिए जो अब वो जिस तरह से ऑड इवन सिस्टम को खत्म कर दिया गया, अब कहीं ना कहीं व्यापारी संतुष्ट हैं। और जो 21 जून तक Lockdown बढ़ाया गया, कहीं ना कहीं कह सकते हैं जो अनलॉक की प्रक्रिया है इससे पूरी तरह से व्यापारी वर्ग संतुष्ट है और बाकी के होटल, रेस्टोरेंट और मॉल्स के मालिक और बाकी के कर्मचारी संतुष्ट हैं, क्योंकि जिस तरह से कर्मचारियों की रोजी रोटी पर बनाई थी उसकी वजह से अब उन्हें उनका रोजगार मिलेगा। और फरीदाबाद की स्थिति की बात करें तो बाजार में हूं मैं इस वक्त, और बाजार में 9 बजे से ही जिस तरह से जो हिदायतें दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग बाजार यहाँ पर खुल चुके हैं, लोगों का आवागमन भी शुरू हो गया है।
बिल्कुल गजेंद्र, हालांकि स्थिति यहाँ पर कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। और अगर बात की जाए फरीदाबाद और गुरुग्राम की, जहाँ पर सबसे ज्यादा मामले पहले सामने आ रहे थे, उसमें भी काफी ज्यादा हद तक गिरावट जो है वो दर्ज की गई, लेकिन अब लोगों को ध्यान में रखना है कि लापरवाही नहीं बरतनी है। वहीं दुकानदारों का अभी क्या कुछ कहना है और जो अब धीरे धीरे कर राहत मिल रही है उससे कितने खुश हैं?
जी, फरीदाबाद की स्थिति की बात करें तो कोरोना की स्थिति पूरी तरह से संभल चुकी है। फरीदाबाद में जो मामले हैं वो कहीं ना कहीं 40 से नीचे आ गए हैं और जिस तरह से जो मामले की दरें घटी हैं और जो रिकवरी रेट है वो बढ़ा है, तो अब जो जिला प्रशासन है, स्वास्थ्य विभाग है, वो भी कहीं ना कहीं इस मामलों से संतुष्ट तो है, लेकिन वो ढिलाई देने के बिल्कुल भी मूड में नहीं है और साफ तौर पर कहा है कि आपके लिए ज़रूरत की चीज़ों को खोला जा रहा है और इसको पूरी तरह से आज़ादी ना समझें और अपने बचाव को लेकर ही बाजार में जाएं, अन्य ज़रूरी कामकाज करें। लेकिन उसके बाद भी कई चीज़ों पर पाबंदी ज़रूर लगाए हुए हैं, चाहे वो एक जगह एकजुट होने की बात हो या फिर सामाजिक कार्यक्रमों की बात हो या फिर शादी समारोह की बात हो, तो उसके ज़्यादा 50 व्यक्तियों के लिए भी यहाँ पर परमिशन लेने की ज़रूरत होगी। व्यापारियों की बात करें तो दुकानदार अब कहीं ना कहीं संतुष्ट हैं, क्योंकि जिनकी जो दुकानदारी है वो पूरी तरह से नहीं हो पा रही थी, क्योंकि ऑड इवन में एक दिन दुकान खुलती थी, उसके बाद तीसरे दिन उनका नंबर आता था दुकान खोलने का, और इस वजह से जो उनके ग्राहक थे वो उन तक नहीं पहुंच पा रहे थे। तो अब कहीं ना कहीं दुकानदार इस जो फैसला है हरियाणा सरकार का उससे संतुष्ट नजर आ रहा है।
बिल्कुल विजेंद्र संवाददाता भी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। विजेंद्र, फिलहाल 21 तारीख से Lockdown तो बढ़ाया गया है, लेकिन कुछ छूट जो है वो दी गई है। फिलहाल कैसे हालात वहां पर है, व्यापारी वर्ग कितना खुश है?
देखिए अंजलि, जिस तरह से लगातार Lockdown चल रहा था और उसके बाद दोबारा से Lockdown बढ़ाया, कहीं ना कहीं राहत जरूर मिलती नजर आ रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि जैसे ही जो छूट दुकानदारों को दी जाती है तो कहीं ना कहीं दोबारा से जो उल्लंघन है वो देखने को मिल जाता है, जो भीड़ है वो लगातार बाजारों में बढ़ जाती है। तो कहीं ना कहीं जो छूट है उसका नाजायज फायदा लोग उठाने लगते हैं। तो यही कारण है कि जो कोरोना की रफ्तार है वो काफी दिन तक बढ़ी रही और उसके बाद अब जाकर गुरुग्राम वासियों को राहत मिली है। बीते 24 घंटे में 19 मामले मात्र सामने आए, तो कहीं ना कहीं जो दूसरी लहर है वो थमती जरूर नजर आ रही है, लेकिन लोगों को सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि ये भी लगाया जा रहा है कि संभावित तीसरी लहर भी आ सकती है।
चौधरी जी राष्ट्रीय कैबिनेट की आज बैठक, डेस्टिनेशन कैबिनेट और जिस तरीके से कोरोना का एक उतार आया, लहर उसके बाद माहौल को बदलकर प्रदेश की तरक्की एक नई सोच के साथ आगे बढ़ने की तैयारी है।
तो ऐसे में प्रशासन अलर्ट है, साथ ही साथ सरकार भी अलर्ट है। जो दूसरी लहर में जो हालात बने थे उस पर इस तरह का जो नजारा देखने को मिला था, तो कहीं ना कहीं ऐसे हालात ना हो उससे निपटने के लिए जिला प्रशासन ने अब तैयारियां की हैं, चाहे ऑक्सीजन की बात करें, बेड्स की बात करें, वो तमाम तैयारियां शुरू कर दी हैं और ऐसे में हालात कंट्रोल रहे उसको लेकर पूरी तैयारी की है।
आज माननीय आज कैबिनेट की प्रदेश के विकास के लिए।
लेकिन साथ ही साथ जो भीड़ भाड़ वाले जो इलाके हैं, चाहे सदर बाजार की बात करें, सब्जी मंडी की बात करें, वहां निरंतर जो प्रक्रिया है कोरोना नियमों की धज्जियां लोग उड़ाते नजर आते हैं। तो ऐसे में उन लोगों को सबक लेने की जरूरत है कि दूसरी लहर में किस तरह से जो खामियाजा सभी ने भुगता है वो आने वाले दिनों में ऐसी कोई स्थिति ना बने, उसके लिए लोगों को सजग रहना होगा। सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करें, 2 गज की दूरी अपनाएं और साथ ही साथ मास्क लगाकर घर से निकले। जी।
जाहिर तौर पर विजेंद्र, कोशिश यहाँ पर यही की जा रही है। और स्पर्श शर्मा संवाददाता राजधानी दिल्ली से हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजधानी दिल्ली के हाल भी यहाँ पर जान लेते हैं, क्योंकि स्थिति जो है बहुत हद तक सुधार और अनलॉक की प्रक्रिया जो है, अनलॉक 3 की प्रक्रिया वो भी शुरू हो गई है आज से। स्पर्श, दिल्ली में फिलहाल ताजा हालात क्या है?
देखिए, दिल्ली में आज से अनलॉक 3 की प्रक्रिया शुरू हो रही है और फुल फ्लैश तरीके से जो दिल्ली में ट्रैफिक कहा जा सकता है वो जो है फिलहाल सड़कों पर जो है देखने को मिल रहा है। आज से तमाम जो चीज़ें हैं वो जो है खुलती हुई नजर आएंगी। मसलन बाज़ार की बात करें या फिर जो मॉल है उनमें जो दुकानें हैं वो पूरी तरीके से खुल जाएंगी। यानी अब जो ऑड इवन नियम है वो लागू नहीं होगा। सुबह 10 से रात 8 बजे तक ये सब चीज़ें जो है खुली रहेंगी। इसके अलावा जो मंदिर है वो खुल जाएंगे, हालांकि श्रद्धालुओं की एंट्री जो है अभी नहीं होगी। और इसके साथ साथ अभी कई चीज़ों पर जो पाबंदी है वो आज जो है लगातार जो है देखने को मिल रही है, जिसमें तमाम जो शिक्षण संस्थान है वो बंद रहेंगे, पब्लिक गैदरिंग वाली जो चीज़ें होती है, सोशल चीज़ें, पॉलिटिकल या फिर स्पोर्ट्स, ये तमाम चीज़ें जो है बंद रहेंगी। अभी जिम बंद रहेंगे, स्पास जो है वो बंद रहेंगे। तो ऐसे में कई चीज़ें जो है अभी पूरी तरीके से अनलॉक नहीं हुए, लेकिन चरणबद्ध तरीके से जो तमाम चीज़ें हैं वो धीरे धीरे जो है दिल्ली में अब खुलती हुई जो है नजर आ रही है।
जाहिर तौर पर अभी धीरे धीरे जो स्थिति है वो यहाँ पर सुधर रही है और कोशिश ये की जा रही है कि अभी जो भविष्य में चुनौतियां हैं उनसे किस तरीके से निपटा जाए, इसकी तैयारी पूरी करने की कोशिश जो है वो यहाँ पर की जा रही है। और अभी भी कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि बंद रखी गई है। विजेंद्र, क्योंकि अभी फिलहाल स्थिति यहाँ पर पूरी तरीके से कंट्रोल में रही, ये कोशिश यहाँ पर जरूर की जा रही है, लेकिन ब्लैक फंगस जिसके कई मामले जो है वो दर्ज किए जा रहे हैं अभी फिलहाल, उसको लेकर भी किस तरीके की तैयारियां हैं, क्योंकि उसके भी मामले लगातार बढ़ रहे हैं और संभावित तीसरी लहर ने तो वैसे ही संकट बढ़ा रखा है।
हाँ जी, देखिए अभी भी हमें सजग रहने की जरूरत है। हालांकि जिला प्रशासन से हमने बातचीत की तो साफ तौर पर यही कहना था कि जो हालात दूसरी लहर में बने थे, जो मई के महीने में जो कोहराम दूसरी लहर ने मचाया था, वो तमाम चीजों पर उन्होंने अब अपडेट किया है। चाहे ऑक्सीजन की बात करें, जो तमाम सरकारी अस्पताल गुरुग्राम में या आसपास पटौदी सोहना में वहां पर ऑक्सीजन प्लांट लगाए गए हैं। साथ ही साथ जो बेड्स की संख्या है वो रिजर्व रखी गई है, 700 बेड की लगभग रिजर्व रखी गई है। वहीं पर संभावित लहर की बात करें तो बच्चों को ज्यादा प्रभावित करने वाली बात सामने आ रही है, लेकिन ऐसे में जो निक्कू पिक्कू वार्ड है उनको भी लगातार उनकी संख्या है वो बढ़ाई जाएगी। प्राइवेट अस्पतालों को निर्देश दे दिए गए हैं कि वो अपना ऑक्सीजन जो है टैंक लगाएं, जिससे कि ऑक्सीजन की दिक्कत ना हो। और ऐसे में लगातार सरकार और प्रशासन लगातार लोगों को जागरूक भी कर रहा है, जिस तरह से छूट दी जा रही है। साथ ही साथ ये भी अपील की जा रही है कि जो कोरोना नियम है उनको अपनाएं, क्योंकि दूसरी लहर अभी समाप्त नहीं हुई है। अभी भी हरियाणा में मामले हैं वो सामने निकल कर आ रहे हैं, निरंतर लोगों की कोरोना से मौत भी देखी जा रही है।
बिल्कुल
तो ऐसे में और भी ज्यादा सजग रहने की जरूरत है, लोगों को सावधानी बरतने की जरूरत है। हालांकि वैक्सीनेशन का काम लगातार चल रहा है कि जिससे कि ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेशन लोगों को लग सके। अभी तक गुरुग्राम की बात करें तो टोटल 8.5 लाख लोगों को अभी तक वैक्सीन लगाई जा चुकी है, पहली और दूसरी डोज।
जी,
और फिलहाल 31 सेंटर फिलहाल अभी 18 प्लस के लिए आज बनाए गए हैं। साथ ही साथ जो 45 प्लस के लोग हैं उनको लगातार सरकारी 37 सेंटरों पर लगातार वैक्सीन।
बिल्कुल वैक्सीनेशन ड्राइव जो है उसे यहाँ पर पूरी तरीके से सुचारू करने की कोशिश यहाँ पर। और गजेंद्र, फरीदाबाद का अगर जिक्र यहाँ पर आ रहा है, क्योंकि जाहिर तौर पर गुरुग्राम के बराबर नए मामले सामने आ रहे थे, जो कि बहुत हद तक गिरावट जो है फरीदाबाद में नए मामलों की दर्ज की गई है, लेकिन वैक्सीनेशन ड्राइव को लेकर वहां पर क्या स्थिति बनी हुई है?
ये फरीदाबाद के वैक्सीनेशन ड्राइव की बात करें तो वैक्सीनेशन को लेकर जरूर यहाँ पर थोड़ी सी कमी देखी गई है, क्योंकि वैक्सीनेशन की पर्याप्त मात्रा ना होने पूरी तरह से।
गजेंद्र, आप तक आपकी आवाज नहीं आ पा रही है ढंग से, और कोशिश करेंगे आपसे दोबारा।